जय हिंद दोस्तों, मैं geet sahu आप सभी का Print Media में स्वागत करती हूं। जैसा कि आप देख सकते हैं आज मनीष कश्यप सर जी प्रयागराज में पधार चुके हैं। तो अचानक से हमें ऐसे चलते चलते दिख गए तो हमने कहा कि कुछ बातचीत करते हैं कि कैसा सर का आना हुआ। तो नमस्कार सर, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है।
आ, बहुत बहुत धन्यवाद कि आज के समय में डिजिटल मीडिया पे बहुत सारे युवा लोग काम कर रहे हैं और ईमानदारी से काम कर रहे हैं और आप लोगों से भी मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा।
तो ऐसे ही मतलब अभी आपको देखे थे कहीं बाहर गए थे तो अचानक से कैसे प्लानिंग कर लिए, कुछ रीजन या फिर ऐसे?
नहीं, मैं घूमते रहता हूँ। अभी कुछ दिन पहले मैं ब- बनारस में था और उसके बाद से मैं अभी यहाँ पे हूँ। अभी मैं अगले एक डेढ़ महीना मैं उत्तर प्रदेश में रहने वाला हूँ।
जी।
हम्म।
सबसे पहला सवाल है सर कि आपने ये जो अपने चैनल का नाम रखा है sach Tak, क्या सोच के रखा?
बस सच तक पहुँचने का प्रयास करते हैं और उसी में लगे हुए हैं और यही <laughs> चलिए ठीक है।
जी। चलिए चलते चलते बात करते हैं। आप चलना पसंद करते करें टहलते टहलते।
हम हाँ, आपने बोला बैठ के, तो यहाँ पे कहाँ बैठा जाएगा, तो इसीलिए मैंने बोला कि चलते चलते बात करेंगे।
हाँ।
हम्म हम्म।
जी। तो जैसे कि आपके बारे में हमने पढ़ा भी है कि आप इसके पहले जैसे कि कुछ राजनीतिक क्षेत्र में जैसे चुनाव वगैरह भी लड़े हैं।
हाँ, मैं देखिए समस्या क्या है कि आप क्या करना चाहते हैं ये आप पे निर्भर करता है, लेकिन राजनीति एक, एक अलग फील्ड ही होता है, उसमें जनता क्या करना चाहती है जनता पे निर्भर करता है।
हाँ।
तो मैं चुनाव लड़ा था और वहाँ मैं बुरी तरीके से असफल रहा, नहीं जीत पाया चुनाव, ये बात सच है और ये यूनिवर्सल ट्रूथ है। और इसको झुठला के या मुर्गा मसाला मिला के या अलग-अलग, तो ये चीज़ें हैं। मैं तीसरे नंबर पे था, निर्दलीय था और हालांकि ये भी बात सच है कि दस हज़ार, अ, लोगों ने मुझे वोट दिया, उन लोगों को तहे दिल से धन्यवाद। और, अम, निर्दलीय प्रत्याशी को इतना वोट और वो भी नॉन पॉलिटिकल बैकग्राउंड का, तो ये एक मायने रखता है। हम्म।
जैसा कि आपने उसमें कुछ जैसे दावा टाइप का किया था कि हाँ, अ, क्या कहते हैं, जब भी कोई
देखिए, मैं, मैं, मैं स्टाम्प पेपर पे लिख के दिया था कि हाँ हम ये ये काम कर सकते हैं, ये ये काम कर सकते हैं। अब लोगों को स्टाम्प पेपर वाला घोषणा पत्र मंजूर नहीं था, घोषणा पत्र वो मंजूर था जो चुनाव के पहले घोषणा होता है और चुनाव के बाद नदी में डाल दिया जाता है। तो, तो, अ, वो लोगों के ऊपर निर्भर करता है। हालांकि हाँ, मैं, अ, अपनी बातों को शायद अच्छे ढंग से लोगों तक नहीं पहुंचा पाया हूं, शायद ये भी रीज़न हो सकता है, तो होते रहता है। हम्म।
जी, जैसा कि क्या लग रहा है, जैसे अब तो काफ़ी लोग आपको चाहने वाले भी हैं, देखते हैं जिस तरीके से, एक तरीके से बहुत सारे जैसे अभी यहाँ फिर भी आए तो काफ़ी ऐसे फैन मिल गए, तो क्या लग रहा है फिर से अगर चुनाव अगर लड़ने का विचार हो?
अ, बहुत सारे, बहुत सारे नाविक मुझे प-, नहीं देखिए, अभी देखिए समस्या क्या है कि अभी, अ, जनता की समस्या को नेताओं तक पहुंचाना है और काम करवाना है बस, और वो उसी विचारधारा पे मैं काम कर रहा हूँ।
जी।
और बहुत सारे नाविक भी मुझे पहचानते हैं, बहुत सारे यहाँ के लोग भी मुझे पहचानते हैं, तो लगे हुए हैं निष्पक्ष तरीके से कि कुछ अच्छा हो। हम्म।
जैसा कि देखते हैं आप कभी-कभी बहुत लाउड मतलब बोलते हैं किसी चीज़ को,
सरकारें गूंगी बहरी हो जाती है ना, तो जोर से चिल्लाना पड़ता है। भगत सिंह ने कहा था कि सरकारें जब बहरी हो तो धमाका करना पड़ता है। तो धमाका का मतलब ये नहीं होता है कि आप बम फोड़िए, धमाका का मतलब होता है कि ये होता है कि आप अपने विचारधारा से, आप अपनी बातों से, आप अपने काम से जो है ना सरकार तक उन चीज़ों को पहुंचा दे, तो वो करना पड़ता है। तो इसलिए कभी-कभी जोर जोर से
जहाँ शालीनता से काम हो जाए शालीनता से, नहीं तो फिर
नहीं, शालीनता से भी हम लोग प्रयास करते हैं ना। आ, आप बताइए, आप शालीनता से काम करवा के दिखा दीजिए, यहीं पे यहीं पे भी काम शालीनता के साथ नहीं होगा तो बहुत सारे सरकारी ऑफिस में जाके चिल्लाना पड़ता है, चीखना पड़ता है और तब जाके काम हो पाता है। हम्म, हम्म।
जी। तो जैसे आपका एक चीज़ मुझे अच्छा लगता है कि आप जैसे रास्ते में चले जाते हैं, चलते रहते हैं, और ऐसे बहुत कम ही लोग होते हैं कि जैसे कहीं भी कमियां दिखती हैं तो उसको बहुत ही अच्छे ढंग से आप एक्सप्लेन करके बताते हैं। ये कैसे हो पाता है?
देखिए यहाँ पे भी, यहाँ पे, यहाँ पे भी बहुत सारी कमियां हैं, लेकिन बहुत सारी अच्छाइयाँ भी हैं। अब समस्या क्या है कि अब, अब सम
जैसे कमियां की बात करें, अभी एक दिन पहले हम ही आए थे यहाँ पर, तो यहाँ पर ये जो महिलाओं के वस्त्र बदलने के लिए बनाया गया है, तो ये काफ़ी फटे हुए थे, एक, एक तरीके से कह सकते हैं पारदर्शी वस्त्र बदलने का स्थान, तो उस पर हमने रिपोर्टिंग की थी।
हाँ। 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 तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम सरकार के खिलाफ है, इसका मतलब ये है कि आप महिलाओं के साथ हैं और महिलाओं का समस्या का समाधान कराना चाहती है। तो अच्छे चीज़ों को भी दिखाते हैं हम लोग, बुरे चीज़ों को भी दिखाते हैं। अब नेता थोड़े ज़्यादा बुरे हैं तो थोड़ा ज़्यादा बुरे चीज़ों को दिखाना पड़ता है। जिस दिन नेता लोग अच्छे हो जाएंगे उस दिन बुरे चीज़ों को दिखाना हम बंद कर देंगे, सिर्फ अच्छे चीज़ों को दिखाएंगे। हम्म।
बहुत ही अच्छा है। तो सर जैसा कि एक और पूछना चाहते थे, जैसे अभी बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि, कि जैसे कि कुछ भी होता है तो कहते हैं कि कुछ लोग मतलब आप ही का फॉलो करके हम ऐसे देखते हैं कि आप हैं जहाँ पे मतलब शालीनता से काम होता है, या फिर जहाँ पे आपको तेज़ आवाज़ में बात करनी होती है वहीं पे करते हैं।
हाँ। हाँ।
और कुछ लोगों को देखते हैं कि जैसे कि कुछ है इसी टाइप के लोग हैं, वो भी मतलब कि बस लाउड में बोलना है, उनको कहाँ पे बोलना है कहाँ पे नहीं ये भी नहीं समझ में आता है।
हाँ। सिर्फ लाउड, सिर्फ लाउड। आ, देखिए मैं रामेश्वरम में आ, आ, मैं रामेश्वरम में भी गया था, बहुत सारे जगहों पे गया था।
ऐसे हमने एक दो चैनल देखा है।
आ, मेरा 75% जो वीडियो होता है ना वो नॉर्मल नहीं है टोन में मैं बनाता हूँ। 75% वीडियो 2000 से ऊपर वीडियो यूट्यूब पे, यूट्यूब पे पड़ा हुआ है और फेसबुक पे पड़ा हुआ है, और लेकिन 25% जगह पे गर्म होना पड़ता है।
जी, मैं भी देखती हूँ कि
तो हर जगह आप लाउड तरीके से अगर काम करवाना चाहेंगे तो नहीं हो पाएगा। तो इसीलिए जहां जिस प्रकार से काम हो उस प्रकार से काम करवाने का प्रयास करें, और हो सके तो शालीनता से काम करवाने का प्रयास करें। नहीं हो शालीनता से तो फिर उसके बाद से आप अपना, आ, रुद्र रूप महादेव का जो धरना है वो पकड़ लीजिए। हम्म, हम्म।
और बात करें जैसे आपने बहुत सारी चीज़ें दिखाई हैं, कमियां दिखाई हैं, तो उस पर अब तक कितने काम हो चुके होंगे सर?
आ, देखिए मैं एनवायरनमेंट पे काम करता हूँ।
आपने दोबारा उसको मतलब देखने की कोशिश की या?
हाँ नहीं, बहुत सारे जगहों पे मैं बताता हूँ। मैं एनवायरनमेंट पे काम करता हूँ वहाँ पे काम होता है, एनवायरनमेंट के ऊपर अगर आप वीडियो बनाते हैं तो काम होता है। उसके अलावा पब्लिक को समस्या होता है, ब्लॉक से लेके या थाना से लेके या जिला कार्यालय से लेके, तो वहाँ पे काम होता है। जैसे D T O T O में समस्या होता है तो वहाँ पे काम होता है। हॉस्पिटल पे मैं लगातार वीडियो बनाता हूँ, लगातार लगातार।
जी, जी, मैं देखती हूँ।
तो जब वीडियो बनाता हूँ तो काम होता है, दस पंद्रह दिन तक सब कुछ सही होता है और फिर उसके बाद से वैसा ही स्थिति हो जाता है।
वैसे स्थिति
लेकिन बहुत सारे जगहों पे बहुत सारा सुधार होता है, बहुत सारे जगहों पे नहीं सुधार हो पाता है, क्योंकि हम लोग सरकार नहीं है, सरकार ऊपर बैठे हैं। तो सुधार जब तक सरकार के तरफ से नहीं होना तब तक हमारे तरफ से जो है ना वो थोड़ा बहुत ही होता है, लेकिन होता ज़रूर है। उसके अलावा बड़े-बड़े काम भी हम लोगों ने किया है बहुत, आ, लेकिन सरकार से बड़ा काम नहीं किया है। तो होता है और कभी-कभी नहीं होता है सुधार।
सर एक सवाल आपसे करना था कि इस समय जो पत्रकारिता है, लोग इसको बहुत गलत तरीके से दिखा रहे हैं, जो चीज़ दिखानी चाहिए बहुत सारे लोग ऐसे भी कर रहे हैं, तो इस पे इस समय पत्रकारिता का क्या है?
पत्रकार कोई भी बेईमान नहीं होता, ये सिस्टम और समाज जो है उसे बेईमान बनाने का प्रयास करता है, ये चीज़ है।
मैं जैसे कि अभी बहुत ट्रेंड में चल रहा है गोदी मीडिया, इस पे
देखिए, कुछ लोग जो है कम्युनिस्ट विचारधारा के मीडिया वाले हैं, कुछ लोग भाजपाई विचारधारा के मीडिया वाले हैं, कुछ लोग कांग्रेसी विचारधारा के मीडिया वाले हैं, लेकिन देश के विचारधारा के मीडिया वाले बहुत कम हैं।
जी।
तो आप हो सके तो ना कांग्रेस के तरफ खड़े हो, ना भाजपा के तरफ, ना वामपंथ के तरफ, ना समाजवादी, ना बहुजन समाजवादी पार्टी। हो सके तो देश के तरफ खड़े हो और देश के तरफ खड़े होकर देश को देखने का प्रयास करें। जब आप देश को देखेंगे ना तो आप अपने आप जो है सच बोलने का प्रयास करेंगे। और जब आप पार्टियों को देखेंगे, नेताओं को देखेंगे, मंत्री को देखेंगे, विधायक को देखेंगे, तो आप कभी सच नहीं बोल सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ उनकी बातों को जनता तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे। तो हो सके तो जनता की बातों को जो है ना नेताओं तक पहुंचाने का प्रयास करें।
जी।
हम्म।
और एक लास्ट सवाल है जिस पे आपने कोई वीडियो भी अभी तक नहीं बनाई है।
हम्म।
अभी इस पर जो अभी बहुत ज़्यादा चर्चे में चल रहा है कि मोदी जी जब पंजाब गए थे रैली करने, तो आपके मतलब द्वारा कुछ इस पे जानना चाहते हैं कि इसमें क्या लग रहा है कि लापरवाही, जैसे कि इस पे खान सर ने ही वीडियो बनाया है, आज ही हम देख रहे थे, उन्होंने भी अपना मतलब इस पे स्टेटमेंट दिया कि हाँ ऐसा ऐसा है, क्या किसकी क्या गलती है, तो इसमें आपको क्या लगता है, आपने भी देखा होगा।
हम्म। देखिए, मैं मैं नहीं, सुन, सुनिए, देखिए राजनीतिक स्टंट है और इस स्टंट में जो है ना हर लोग शामिल हैं।
जी।
आ,
क्वेश्चन बहुत सारे हैं कि अभी आगे क्या प्लानिंग चल रही है, sach Tak को कहाँ तक ले जाना है, बहुत सारी बातें थी, बस हाँ खुशी इतनी है कि ज़्यादा सवाल कर नहीं पा रहे हैं सर से।
नहीं, समस्या क्या है कि हम लोग जो है ना निष्पक्ष होके कुछ भी चीज़ों को दिखाने का प्रयास करते हैं और जब तक हम लोग हैं तब तक निष्पक्ष दिखाएंगे, जब तक sach Tak है।
जी।
और प्रयास है कि sach Tak को हमेशा रखा जाए और ऐसे ही किसी भी पार्टी के तरफ से नहीं, आ, किसी भी व्यक्ति के तरफ से नहीं, आ, सच्चाई के तरफ से सच को हमेशा रखा।